नमस्कार दोस्तों, Prisha Academy में आपका स्वागत है और आज हम बात करने वाले हैं top thirty three term plans in India. तो दोस्तों, जैसे बोला जाता है कि हर चमकने वाली चीज सोना नहीं होती, वैसे ही हर सस्ता प्रीमियम वाली पॉलिसी अच्छी नहीं होती। इसलिए insurance पॉलिसी लेते time, specially term insurance policy लेते टाइम कभी भी प्रीमियम को क्राइटेरिया नहीं मानना चाहिए और इस वीडियो में हम आपको ये प्रूव करके बता रहे हैं। तो हमने आज इस वीडियो में top three term insurance companies के लिए कंपनीज को सिलेक्ट किया है और ये तीन कंपनीज है LIC, HDFC life and Tata AIA। In companies को हमने क्यों सिलेक्ट किया है, इस वीडियो में पूरा इस पे रिसर्च किया है वो बताएंगे और इसको हमने सात क्राइटेरिया पे सिलेक्ट किया है। दोस्तों, हमारी टीम ने पिछले दो दिन में बैठ करके insurance कंपनीज पे पूरी रिसर्च की है और अलग-अलग डेटा निकाला है, ईडा की एनुअल रिपोर्ट को गो थ्रू किया है, उससे डेटा निकाला है और उसके बाद हमने इन तीन कंपनीज को फाइनलाइज किया है और उनका क्या-क्या क्राइटेरिया है वो इस वीडियो में हम जानेंगे। तो पहला जो क्राइटेरिया हम यहाँ पे ले रहे हैं वो है दोस्तों क्लेम्स हैंडल्ड, यानी कहीं ऐसा तो नहीं है कि किसी कंपनी ने पूरे साल में सौ ही क्लेम आए उसके पास और सौ के सौ उस कंपनी ने हैंडल कर लिए और बोला कि साहब हमने पूरे हंड्रेड परसेंट क्लेम सेटल कर लिया। तो इस टाइप की कंपनीज को हम नहीं चुनेंगे, हम उन कंपनीज को चुनेंगे जिन्होंने कम से कम हजारों में क्लेम्स सेटल किया है। तो आइए इसमें देखते हैं, एलआईसी की बात करते हैं तो एलआईसी ने दोस्तों पूरे साल में एलआईसी ने सात लाख पचास हजार नौ सौ पचास क्लेम्स सेटल किए हैं, क्लेम्स हैंडल किए हैं, यानी इनको टोटल इतने क्लेम रिसीव हुए हैं। अगर हम बात करते हैं HDFC लाइफ की, तो HDFC लाइफ को बारह हजार नौ सौ छियालीस क्लेम मिले हैं ड्यूरिंग द ईयर. और टाटा एआईए की बात करते हैं तो इनको मिलते हैं दो हजार सात सौ क्लेम्स, यानी क्लेम हैंडल की बात करते हैं तो उनकी रैंकिंग ये रहती है। अगर हम ओवरऑल इंडस्ट्री की बात करते हैं तो ओवरऑल इंडस्ट्री में प्राइवेट insurance कंपनीज को मिले हैं टोटल एक लाख बारह हजार दो सौ सतासी क्लेम। तो आप एलआईसी और प्राइवेट कंपनीज का कंपैरिजन करके देख सकते हैं कि प्राइवेट कंपनीज एलआईसी के आसपास भी नहीं खटक रही है। जितनी सारी प्राइवेट कंपनीज ने मिलकर के क्लेम्स हैंडल किए हैं उसका सात गुना एलआईसी ने अकेले ही हैंडल किया है। अब आता है हमारा नंबर दो क्राइटेरिया। तो नंबर दो क्राइटेरिया में है क्लेम सेटलमेंट रेशियो, यानी इनको इतने क्लेम्स रिसीव हुए उसमें से इन्होंने कितने क्लेम्स है वो पास कर दिए, कितने क्लेम्स का जो पेमेंट है वो कर दिया है। तो उसमें टाटा एआईए नंबर वन पे आया है, इन्होंने क्लेम पास किया 99.1%। दूसरे नंबर पे है HDFC लाइफ, जिन्होंने क्लेम सेटल किया 99% क्लेम्स इन्होंने पास कर दिए। और एलआईसी का नंबर है तीसरा 97.8%। दोस्तों हमने मैक्सिमम 99% की क्राइटेरिया को ही रखा था, लेकिन जैसा आप देख सकते हैं एलआईसी का जो क्लेम्स रिसीव हुआ है वो बाकी कंपनी से सात गुना ज्यादा है, उसके बाद भी अगर ये कंपनी 97.8% क्लेम्स को सेटल कर रही है तो आप समझ सकते हैं कि किस प्रकार से ये कंपनी एफिशिएंटली काम कर रही है। अब दूसरा नंबर थ्री हमारा क्राइटेरिया आता है, वो है क्लेम सेटल्ड अमाउंट, यानी टोटल क्लेम्स की अमाउंट जो रिसीव हुई है वो कितनी हुई है वो देख लेते हैं। तो एलआईसी को टोटल 12,871 करोड़ रुपए के क्लेम्स रिसीव हुए, वहीं HDFC लाइफ को टोटल 577 करोड़ के क्लेम्स रिसीव हुए और टाटा एआईए को टोटल 145 करोड़ के क्लेम रिसीव हुए। अगर हम ओवरऑल इंडस्ट्री की बात करते हैं तो टोटल इंडस्ट्री को जो प्राइवेट इंडस्ट्री कंपनीज को जो रिसीव हुआ है वो है चार हजार चार सौ तिरानवे करोड़ रुपए और एलआईसी को रिसीव हुआ है बारह हजार आठ सौ इकहत्तर करोड़ रुपए। यहाँ पे भी आप देखेंगे टोटल ओवरऑल प्राइवेट इंडस्ट्री का लगभग तीन गुना जो प्रीमियम है, क्लेम है, वो एलआईसी ने सेटल किया है। अब हम बात करते हैं अमाउंट सेटलमेंट रेशियो की। दोस्तों कई बार क्या होता है, क्लेम सेटलमेंट आपका अच्छा है, क्लेम सेटलमेंट रेशियो आपका अच्छा है, लेकिन क्या है इंश्योरेंस कंपनीज ने छोटे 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 सारे क्लेम्स पास कर दिए और बड़े जो करोड़ों में बड़े क्लेम्स थे उनको पास नहीं करके भी अपना क्लेम सेटलमेंट रेशियो वो अच्छा रख सकती है। इसके लिए हमें क्या है, अमाउंट सेटलमेंट रेशियो देखना पड़ता है। तो यहाँ पे अमाउंट सेटलमेंट रेशियो की अगर हम बात करते हैं तो टाटा एआईए का अमाउंट सेटलमेंट रेशियो रहता है 96.1% और एलआईसी का जो है रेशियो रहता है 95.3% और नंबर तीन पे है HDFC लाइफ, इनका अमाउंट सेटलमेंट रेशियो रहता है 92%। यानी इनको जितने क्लेम अमाउंट के क्लेम रिसीव हुए थे उतने में से 92% HDFC ने पास कर दिए, 95% LIC ने पास कर दिए और टाटा एआईए ने 96.1% पास कर दिए। तो यहाँ पे इनकी रैंकिंग रहती है ये। नेक्स्ट आता है हमारा क्राइटेरिया Claim Rejection रेशियो, यानी इंश्योरेंस कंपनी को जब भी क्लेम रिसीव हुआ है तो उसके पास तीन ऑप्शन रहते हैं, इनफैक्ट चार ऑप्शन रहते हैं। पहला, वो क्लेम को पास कर देगी, दूसरा, वो क्लेम को रिजेक्ट कर देगी, तीसरा, उस क्लेम में कुछ डिस्प्यूट होगा वो रिप्यूडिएशन में चला जाएगा, और चौथा, जैसे मान लीजिए मार्च एंड में जो भी क्लेम रिसीव होंगे वो अगले साल के लिए चले जाएंगे, तो उनको उस क्लेम सेटलमेंट रेशियो में काउंट नहीं किया जाता है। तो इस बेस पे हम देखते हैं क्लेम रिजेक्शन, यानी ओवरऑल इफेक्टिवली रिजेक्ट कितने कर दिए उन्होंने। तो टाटा एआईए की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे इन्होंने कोई भी क्लेम रिजेक्ट नहीं किया। एज पर इरडा वेबसाइट, इन इरडा की जो एनुअल रिपोर्ट के हिसाब से टाटा एआईए ने एक भी क्लेम रिजेक्ट नहीं किया है। जो 0.9% जो क्लेम्स है वो इन्होंने डिस्प्यूट में डाल दिए हैं।
अगर हम HDFC लाइफ की बात करते हैं तो इन्होंने 0.18% जो क्लेम्स है वो रिजेक्ट किए हैं। और LIC की बात करते हैं तो LIC ने 0.46% क्लेम्स है वो रिजेक्ट किए हैं। तो ये क्लेम रिजेक्शन की बात करते हैं तो यहाँ पे भी इन तीनों कंपनीज ने बहुत ही एफिशिएंटली काम किया है। 0.5% यानी आधा परसेंट से भी कम क्लेम्स इन्होंने रिजेक्ट किए हैं, जो कि बहुत अच्छी बात है। तो इन तीनों का क्राइटेरिया यहाँ पे ऐसा बैठता है। अब आता है नंबर सिक्स हमारा सोल्वेंसी रेशियो। तो सोल्वेंसी रेशियो में दोस्तों क्या है, इरडा की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग कोई भी कंपनी होगी उसको जितने भी क्लेम्स वो उसकी लाइबिलिटी होने वाली है उसके अकॉर्डिंगली उसको डेढ़ गुना उसको असेट्स बना करके रखना पड़ता है। उसको सोल्वेंसी मार्जिन कहते हैं, सोल्वेंसी रेशियो कहते हैं। तो अगर हम बात करते हैं टाटा AIA की, तो यहाँ पे इन्होंने 2.50 सोल्वेंसी रेशियो बना करके रखा है। अगर हम HDFC लाइफ की बात करते हैं तो इनका सोल्वेंसी रेशियो है 1.88%, टाटा AIA से कम है लेकिन फिर भी 1.5 से ज्यादा है। और HDFC बैंक का जो इसको बैकिंग मिला हुआ है उसके कारण ये रेशियो हम मान के चलते हैं कि कंफर्टेबल रेशियो है HDFC लाइफ के लिए। और LIC की बात करते हैं तो LIC का रेशियो रहता है 1.60। यहाँ पे 1.60 रेशियो देके आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ये 1.5 से काफी ऊपर है। और जिस प्रकार से LIC का लाइबिलिटी देखते हैं तो उस हिसाब से 1.60 भी बाकी सारी कंपनीज का सोल्वेंसी मार्जिन को मिलाएंगे उससे भी ज्यादा होगा। LIC डूबती हुई कंपनियों को उबार लेता है तो इसके डूबने का तो कोई सवाल नहीं उठ सकता। अब आता है नंबर सात हमारा दोस्तों, इसको मैंने जैसा बात किया था प्रीमियम जो है वो एकमात्र क्राइटेरिया नहीं होता, लेकिन एक क्राइटेरिया हो सकता है। तो इन तीनों के लास्ट का जो क्राइटेरिया हमने रखा है वो है प्रीमियम का। तो इन तीनों कंपनीज का प्रीमियम देखते हैं। प्रीमियम देखने के लिए हमें पहले एक एग्जांपल लेना पड़ेगा और उसके बेस पे हम देखेंगे कि तीनों इंश्योरेंस कंपनीज उस पर्टिकुलर एग्जांपल के लिए किस प्रकार से खरी बैठती है। तो आइए देखते हैं। पहला है, मान लीजिए मिस्टर राम है, ये नॉन स्मोकर है और इनकी एज है थर्टी इयर्स, यानी डेट ऑफ बर्थ इनका है एक जनवरी उन्नीस सौ नब्बे। ये एक करोड़ का सम इंश्योरेंस लेना चाहते हैं और ये किसी प्रकार का राइडर्स सिलेक्ट नहीं करते। ये हमारा क्राइटेरिया है। इस क्राइटेरिया पे हम तीनों बीमा कंपनीज का प्लान लेके देखते हैं और उसमें देखते हैं कि प्रीमियम क्या रहता है। अगर आप HDFC लाइफ में इसी क्राइटेरिया के साथ जाते हैं तो आपको मिल जाता है बारह हजार छह सौ एक सालाना प्रीमियम पे। और टाटा AIA में अगर आप जाते हैं तो आपको सालाना देना पड़ेगा बारह हजार नौ सौ अस्सी रुपए। जबकि आप LIC में जाते हैं तो इसका प्रीमियम चूंकि थोड़ा ज्यादा होता है तो LIC आप में आपको देना पड़ेगा चौदह हजार एक सौ बाईस रुपए। तो दोस्तों ये इनका प्रीमियम का क्राइटेरिया रहता है। अब हम ओवरऑल रैंकिंग देख लेते हैं। ओवरऑल रैंकिंग इनका कैसे बैठता है, तो ओवरऑल रैंकिंग में मैं LIC को नंबर वन पे दूंगा, क्योंकि ये इंडिया का अगर आप देखेंगे ओवरऑल इंडस्ट्री में कंट्रीब्यूशन तो भी इसका बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूशन है। क्लेम सेटलमेंट रेशियो अच्छा है अमाउंट सेटलमेंट रेशियो अच्छा है, गवर्नमेंट का 100% होल्डिंग है। ये सारे क्राइटेरिया को देखते हुए LIC को मैंने नंबर 1 पे दिया है। HDFC लाइफ को आप देखेंगे, HDFC लाइफ 2-4 साल पहले परफॉर्म नहीं कर रहा था, लेकिन पिछले 3 साल से अगर इसको देखेंगे तो बहुत अच्छा इन लोगों ने इंप्रूव किया है। उस बेस के आधार पे मैं HDFC लाइफ को नंबर तीन दो पे रखता हूं और नंबर 3 पे टाटा AIA को रखता हूं, जो कि क्लेम सेटलमेंट रेशियो पे, अमाउंट सेटलमेंट रेशियो पे, क्लेम रिजेक्शन रेशियो, सब पैरामीटर्स पे काफी खरा उतरता है। लेकिन HDFC लाइफ को HDFC बैंक का बैकिंग भी है। ये सारी चीजें देख के मैंने HDFC को नंबर 2 पे रखा है, टाटा AIA को नंबर 3 पे रखा है। इनमें ज्यादा सिग्निफिकेंट डिफरेंस नहीं है। हालांकि नंबर 1 पे मैं H D L I C को ही रखूंगा। LIC और का जो Term Plan है HDFC LIC tech term plan, बहुत अच्छा Term Plan है। इसकी पूरी डिटेल मैंने इस वीडियो में दे रखी है और इसका लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आ रहा है और ऊपर भी इसका लिंक आपको दिख रहा होगा, आप वहां से क्लिक करके भी इसको देख सकते हैं। सिमिलरली LIC tech term अगर आपने अच्छा लगा है और आप उसको बाय करना चाहते हैं तो उसका स्टेप बाय स्टेप जो ऑनलाइन डेमो है वो मैंने दिया है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वहां से देख सकते हैं। और अगर आप HDFC लाइफ में इंटरेस्टेड है तो HDFC लाइफ का भी हमने एक वीडियो बनाया है, लेटेस्ट वीडियो है जुलाई 2020 का, और LIC का जो प्रीमियम जो प्लान है क्लिक टू प्रोटेक्ट उसका दिया है इस वीडियो में। उसमें बहुत ही साधारण भाषा में इसको बनाया है और एग्जाम्पल्स के साथ बनाया है ताकि आप अच्छे से समझ पाएं। तो दोस्तों हमारी टीम की जो रिसर्च की है, मेहनत की है, तो उसके लिए एक लाइक तो दोस्तों बनता है। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर आपको लगता है हमारी रिसर्च आपको अच्छी लगी और हमारी रैंकिंग आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर आप इसमें कुछ चेंज चाहते हैं कि रैंकिंग हमारी अच्छी नहीं लगी है तो भी हमें बताएं कि किस कारण से आपको हमारी रैंक अच्छी नहीं लगी है, ताकि हम उसके वर्कआउट कर सकें कि हमने कहाँ पे गलती की है। और अगर अच्छी भी लगी है तो भी आप बताइए कि आपको अच्छी लगी है। और दोस्तों अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ आपने तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बहुत ही अच्छे अच्छे ज्ञानवर्धक वीडियो, फाइनेंशियल मैटर से रिलेटेड वीडियोज यहाँ पे आते रहते हैं। और दोस्तों आपने जो अपना कीमती समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।